बच्चों lambda not zero be in R if alpha beta are the roots of the equation this and alpha gamma are the roots of the equation this, then beta gamma upon lambda is equal to. बढ़िया सवाल है कॉमन रूट का, ठीक है। तो बच्चों alpha beta are the roots of the equation, ठीक है, तो अल्फा गामा कॉमन रूट है। बच्चों कॉमन रूट में आप देखें कि या तो कंडीशन लगा दो कॉमन रूट की, क्या होती है, alpha square upon is equal to alpha upon, याद है ना, is equal to one upon करके, है ना, वो लिखते हैं। या फिर बच्चों सिंपल है, इसमें तीन से मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट कर दो, तो आपका कितना आ जाएगा बच्चों, माइनस थ्री प्लस टेन कितना आ जाएगा, सेवन एक्स या सेवन अल्फा लिख देता हूँ। कॉमन रूट बच्चों अल्फा मान लिया मैंने और ये सेवन अल्फा आ रहा है बच्चों, सिक्स ट्वेंटी वन दिख गया बच्चों, सिक्स और minus twenty one lambda is equal to zero. बच्चों अल्फा कितना आ जाएगा आपका, थ्री लैम्डा, दिख रहा है क्या यहाँ तक बच्चों, अल्फा इज थ्री लैम्डा है ना, थ्री लैम्डा है। और बच्चों यहाँ पर प्रोडक्ट ऑफ रूट आप देख सकते हो, तो अल्फा अगर एक रूट है थ्री लैम्डा और हम्म, पहले वाले का बीटा, तो बच्चों बीटा की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, मेरे ख्याल से टू बाई थ्री आ गई है। गामा की वैल्यू देखिए बच्चों, यहाँ पर अल्फा नाइन लैम्डा है ना, नाइन लैम्डा है तो ये थ्री आ जाएगा, दिख गया। तो अल्फा बीटा गामा आ गए, डायरेक्ट ही आ जाएगा क्या आंसर, बीटा गामा नहीं, नहीं आ पाएगा, लैम्डा की टर्म में आएगा, beta into gamma upon lambda है ना, तो टू बाई थ्री इंटू थ्री कितना आ जाएगा, टू, टू बाई लैम्डा मेरा आंसर है। और लैम्डा मैं कैसे निकाल लूँ, लैम्डा मैं कोई एक क्वाड्रेटिक में रख दूँ, गामा थ्री, ये बढ़िया नंबर है गामा थ्री, इसमें रख देता हूँ, या गामा थ्री रख दिया बच्चों, कितना आ रहा है twenty seven minus thirty, twenty seven minus thirty कितना आएगा, माइनस थ्री, तो twenty seven lambda is equal to three, lambda कितना आ गया वन बाई नाइन, और अपॉन में लैम्डा है तो कितना आ जाएगा नाइन। बच्चों एटीन आता हुआ दिख गया क्या, मैंने गामा थ्री यहाँ पर रखा है इसमें, ठीक है, एटीन। बच्चों आंसर सी दिख गया क्या, सी ऑप्शन आंसर है।